अज जसे एक जहे बिशेदे वारे गल करांगे जिस वारे गल करने बहुत ओक्खी कठेन खुंदी है जाकसर लोग की गल केंदे है कि तर्म की है इनों दस्या ने जा सकदा तर्म नों समझन दे लई मुनुख नों तर्म एक जीवन बतीद करना चहीदा है इस गल नों एक बदवान और रड़ फाटो ने अपनी किताब दा आईडिया फोली दे विच ये गल केंदे तर्म एक पवित्तरता दा अनुपव है जा तर्म में एक रहसम ए अनुपव है तछ एक गयरतारक एक नौन रशनल फनामना है तह ये कर एक नौन रचनल है तो इनों से तर्क दे नाल जाकिसे एक द्रिश्ठी को कून दे नाल नहीं सम सकदे तिंग अपका इनों नहीं सम सकदे ता फिर है कि दंदा जा फिर रहस्माई अनपव दस वाकी है असी जान देयां कि एदे वारे एक है जान दा है कि ए बहुत गुज्जा पेद है जिड़ा किसे नों दस्या नहीं जान दा जा एदे वारे बिलियम जेम्स ने अपने किताब दा ब्रेटी आफ अर्लीजेस एक्सपीरियंस दे विच एग अल प्रवावशा लिटा अंगनाल कही के ता रमदा अनपव निज्जी हुंदा है बंदेदी आपनी कमाई है ये किसे नों होर नों नहीं दित्ते जान दा ते ना ये किसे नों होर नों दस्या जा सकता है अक्सर लोग की कहन दा के रहस्मई अनपव अजहा अनपव जिड़ा ब्यान तो बारा हुंदा है ते मैंनों ये जाब दा के असे नों ब्यान तो बारा नहीं कह सकते हां ये गल जरूरा के तर्मिक अनपव नों समझन दे ले एक इदे विच पाटिस्पेट करना इदे इनों पेशकरन दे ले आम पाशा काफी नहीं हुंदी इदे ले सानुक वक्री पाशा जिन वसी कह सकते हैं के तर्मिक पाशा दा परजो करना पेंदा है जेड़ी पाशा सिंबॉलिक परतीक में हुंदी है एक मसला एक जह है जी दे वारे बहुत सारे लोगा ने लिखे आत प्रांतु राड़ फाटो अपने कताव दे विच्च दा आइडिया फोली दे विच्च मिस्टिकल अक्स्पीरियंस रहसमाई अनपव दे दो महतपूर्ण लच्छन ब्यान करदा है ए दो लच्छन के पहला के मस्टीरियम ट्रिमंडम हंदा है दूसरा मस्टीरियम फैसिनम मस्टीरियम ट्रिमंडम दी गल करदा हुया राड़ फाटो ए गल केंदा के पुवित्तरता दा जा रहसमाई अनपव दे विच्च मुनुख इक प्रेरत डर दे एसास बिच्च गुजर्दा है ते इस एसास नो असी पावनात्मिक फीलिंग दी लेवल ते सामझ सकते हैं त दे लिए उने शाद बरते है कि जड़ा मिस्टिकल एक्सपीरियंस है ए इट इस एक्सपीरियंस आफ ड्रेड पाव ए अवैफॉलनेस ए ड्राबना हुंदा है जदों डर दी गल करदा है ता नाल दी नाल ए भी सपस्ट करदा है कि ए डर मुनुख नू आम के समदा जड़ा असी डर जिदना किसे चोर दा लटेरे दा डाकू दा जा कातल दा डर हुंदा है इतना वक्रा हुंदा है इसे करके इसनों हो प्रेर्त डर केंदा है एक जहा डर जेडा मुनुख अपने सवैदे नाल उस सता दे इनकॉंटर दे विच जदों होंदा जा ओधी पवित्तरता हाजरी दे विच जानदा है ता ओधे अंदर एक अजीव किसंदा जब लखन किसंदा डर पैदा हुंदा है ते एस डर नो वो ब्यान नहीं कर सकता प्रांतु एक एदान दी थर्थराहट एक कंपणी नमां डर हुंदा है जड़े वारे एक मेस्टिक जड़ा बंदा साधक जड़ा साधना कर दा जा ओ तर मेंक प्रकिरया दे विच शामूल हुंदा है ओधे विच कोई सता नहीं है पाब सता एस करके के ओ सता जड़ी खोली अदर है जदो दा experience कर दा है कि होली अदर दा मतलके सर्ब उच्छ सता दे विच्छ घुसे महांशक्तिदे सामने मनुख आपने अपनों सतहीन पावन इपुणसक मैसूस कर दा है एदा lookin Dance करना जिए गल कह सक दा है किंग भिर्ती वड़े लोग अपने आपनों आना खुंखम कर लेंडेने कि ओ एक कंदेने कि मेरे विच कुछ नहीं है तो मैं एक तूछ जांसान है जा फिर मैंक तूड़ दी तरह हैं जा एक किंगे दी मात तरहां जा स्वा स्वा प्रतौ तूड़ तर्मिक शब्दावली दे विच तर्मिक लोग अक्सर बरत देने यस अनप अवनो कबीर जी ने अपनी बाणी दे बिच बहुत खुबसूरत टांगनाल व्यान कीता है वो लिखते ने के कबीर मेरा मुझ में कुछ नहीं जो कुछ है सो तेरा तेरा तुझ को सौंपते क्या लागे मेरा कहनदा मतलब इसे गालनों राडफाटो ने एक बदवान सचैले माखर ओधे हवाले दे नाल एक अल केई के mystical experience is a complete surrender towards ultimate कहनदा पाव के मनुख दा एक पूरन तरांदा समर्पन हुंदा है अपने आप दा समर्पन करना अपने आपनों एक majestic पावर देगे जा फिर इद्धा नानपव जिद्धा एक आम्यक्ती किसे राजे दे सामने राजा एक पावर दा एक शक्ती दा प्रतीक है ओधे सामने हाजर होएगा ते आपने आपनों हाजर होण वळा मनुख राजे नू एक शक्ती शाली मन्दा है पाव केप वित्तरता दा जा होल्ली दा इक जहा अनुपव जीदे विच जदों साधक जा साधना करन वळा अनुपव इंसान इस प्रकिर्या दे विच शामल होंदा है ता साथ तो पहला ओदे मन दे विच इद्धा निपावना एक जिद्धा सी करें के नथिंगनेस के ओदे विच कुछ नहीं है पाव जेड़ी ओदा जीवन है जा जो ओदे समर्था है ये एक किसे होर शक्ती दी वक्षिश करके ओपना जीवन बतीद करदा है तो एदे नाल दी नाल फिर जड़ा मिस्टीरियम ट्रेमंडम दा अगला पाखेदा दा कि जदो मनुख ने ए मैसूस कर ला कि मेरे दे विच कुछ नहीं है ता फिर ओ एक बहुत असीम के संदी ताक्त अपने अंदर मैसूस कर करता है ओं ताक्त जीदे लिए के रोड़ फाटो केंदा है के एप ताक्त कोई एद्धान दी ताक्त है जीदे लिए उन्हें शावद भरता है के कंजूमरिंग फायर जब मनुख अपने आपने एक कास किसम दी और जादे नाल पर पूर मैसूस कर दा इनो तर मिक्ष दाव एक चोटा पानी ने कान हुंदा है प्रतु ज़ा दो ऐक सागर्द जीदे फिच समेलत हो जान दी है ता ओ सागर था पार्ट मन जान दा है येसे गल नो रोड़ फाटो केंदा के सेंसरों ऑभर आवर्पावरेन सेंसरों metals इ सैंसरों और इंपोर्वर्टेंसी दे बार माल्क चाहतों इस पखेज कभीर जी इस तरह भियान करदे हन कवीर तूं तूं करता तूं हुआ मुझ में रहा नहूं जब आपपा परका मिट गया जत देखा तत तूं केंदा पाव ए के मनुख जदो आपने आपते नूं आपने होमे नूं मटा लेंदा है ता फिर ओस खोली अदर दियां शक्तियां दी ओदे ते वक्षिश उन्दी है जव मैसूस करदा है आपने अंदर एक खास किसम दी ऊर्जा ते ए ऊर्जा जीदे लई रणफाटों ने ये शाद वर्तिया के सेंस आफ ओबर पावर्गनेस के ओबर पावर्गनेस पाव उन्हों अपनी पावर दे नालों कितसे होर अजही पावर दा असास होंदा है जेडी बहुत गतिशील जेडी बहुत प्रभाशाली हुंदी है ते एस रहस्मे अनपव दे इन तिन्ये पक् सेंस आफ ड्रेड दूसरा के ओदे विच सेंस आफ इंपोटेंसी तीसरा सेंस आफ ओबर पावर्गनेस इन्हा तिन्ये पक्खान ओप्राचीन तर्मादियां बाखवाख प्रम्प्रामां दे विच जा बाखवाख रूपाने विच भी देख़ता है के ज़दों मनुख जी अपने अंदर मैसूस करदा सिगा इन्हा पक्खान ब्यानकारन तो बाद अरठ वा आटो एक होर महत्वपूर्ण पाख जेडा के रहस्माई अनपाव दा अगला जैस तो बिलकुल बप्रीत के रहस्माई अनपाव दे विच जित्थे होली अधर दार है जिसनों उसने सेंस साफ ड्रेड के है ते उत्थे नालदी नाल उन्हें क्या कि इस बिच मस्टीरियम फैसिनम होंदा है पाव यह सता एक जिड़ा तर्मक अनपव दे विच शामन होन वाला मुनुख है व्यक्ति है उन्हों अपने वाला अकर्षत कर दी है इदे विच एद्दा दा अकर्षन ह हुआ हुण धै के जिद्दा एक अमलीनू अमल दा कर्षन हुआ हूँआ है पाव के जदों मनुख रहस्मंई अनपवदी विच शामल हुएदा हुआ हुदै उन्हें के खास के सुन्दा अनांद प्रावत हुदै ते उस अनांदी प्रावती देली ओ बारवर जतन कर्दै एदन दे जतन के एक वारी जित्थे ओडर दा है ओथे नाल दी नाल उसता उन्हों अपने वाल खीच दी है एदली उसने जहुदी प्रमप्रादे विच्चों एक जड़ी मौजज़ दी कहाने नूँ नोट कीता है ते ओगेंदा के जदो मुसा एक बल रही चाड़ी दे नज हुई है प्रांतो चाड़ी पसमनी हो रही उठे जदो जाके रुक जणने ता ओनों एक जड़ी आवाज हुदी है बहां हुदा है रभी अवाज नोउ सुन के इक वारी मौज़ज डर जणना प्रांतो नाल दीनाल जदो ओड़ी नें ऑनाल एक झांद सम्ना नाल वाज पि तादा रब्बान ता उस रब्बी अवाज नू सोनन देली मौजज उदे प्रती होर अकर्षत हुंदा है रोड़ फाटो एगल नू होर जादा डेटेल देविच व्यान करदा दासदा है के जित्थे mystical experience देविच रहस में अनपव देविच एक सादक डर दी अवस्ता देविच गुजर दा है प्रांतु नाल दी नाल ओही डर में सता उनू अपने वाल अकर्षत कर दी है खिच दी है तो एक खिच उसे अंदर एक नरंतर खेड़े दा जा खुशियां दा जा एक वक्षश दार खोल दी है एस प्रकिर्यादे विच शामल हुया मनुख बारवार उजतन करदा रहन दा है उजतन क्यां करदा है क्योंकि उन्हों जड़ा एक मिस्टिकल एक्स्पीरियंस है हर रोज नित नमा हुंदा है एस नित नमे एक्स्पीरियंस नू रड़ फाटो ने इना तिन पक्का देनाड जड़े पहला पां डिसकस कीते ने कि इदे विच ड्रेड हुंदा है मजेस्ट्री पावर हुंदी है तीसरा इदे विच फैसिनम हुंदा है इस तरह बयान कीता है ते एक गल होर के जड़ी विच कताब है दा आईडिया फूली एदा जदोंने अन्वादकन में ना रख्या है ता नवा दक बल्लों रखेगे ना तो अलावा उनने जड़ा तर एदे विच फीलिंग्स दी गल कीती है के जड़ा मिस्टिकल एक्सपीरियंस है एक पावनात में कजा पावनादी पदर ते बापनवा बापर्ण वाला अमल है ते एनु असी किसे तार्क पदर ते नहीं समय सकते एदा मतले एनी के रोड़ फाटो रैशनलिटी नू रिजेक्ट कर दा प्रांतुए कहन दा के जड़ा तर्म ए तार्किक्ता दा विशा निया ते एक बख्रा विशा है ते जिसके संदा ए विशा एनू उसे त्रीके देना सम्झान देली एदी एदी ए होई के तर्मनों जब मिस्टीकल एक्सपीरियंस नू सम्झान देली मनुख नू इस दे फनामने देविच खोद दखल करना पाएगा केंदा पाव के तर्मनों सम्झान देली मुख शार्त जेड़ी के रोड़ फाटो दसदा है के मनुख नू पहला तर्मिक होना प प्वित्तरता नू सम्झान देली मुणुख नू खोद प्वित्तरता दा एसास करना पाएगा फिर मुणुख नू पता लगेगा के प्वित्तरता है कि अगले किसे होर बदवान दे रहस्मई बचारां दे वारे चर्चा पा किसे होर लेक्चर दे विच करांगे अज दा लेक्चर दो आन्नों कि होजा लगगा एदे वारे तुसी अपने को टिपने मी पासा कदेऊं ते जा फिर असादे इस चैनल देना तुसी लगातार जुड़े रहना और वाले समेंदे विच्च अपां फेर मिलांगे अज सिर्फ एनाई व्या गुरुजी का खालसा सिर्वाय कि युफाते युजी कि युफाते है